नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Prince Saini फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं emal इंजेक्शन के बारे में। सो गाइस, हम लोग ये जानने वाले हैं कि emal इंजेक्शन का यूज किन कंडीशन में किया जाता है, इसके डोसेस क्या होते हैं, इसका साल्ट क्या होता है, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं और इसके मार्केट प्राइसेस क्या होते हैं। सो गाइस, टाइम वेस्ट न करते हुए हम जानकारी को शुरू करते हैं। दोस्तों जानकारी शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल में पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। सो गाइस, अब हम जानते हैं इसके साल्ट के बारे में कि इस इंजेक्शन में कौन से साल्ट पाए जाते हैं। दोस्तों इसके साल्ट की बात की जाए तो इसमें arteether पाया जाता है। इसमें arteether 150 mg पाया जाता है। और इस इंजेक्शन के यूज़ की बात की जाए तो मलेरिया के पेशेंट में इसका यूज़ किया जाता है। यानी दोस्तों यदि कोई मलेरिया का पेशेंट है तो उस कंडीशन में ही इस इंजेक्शन का यूज़ किया जाता है। ये सिर्फ और सिर्फ मलेरिया के पेशेंट को ट्रीट करने के लिए इस इंजेक्शन का यूज किया जाता है। लेकिन दोस्तों बताना चाहूँगा कि यदि पेशेंट में मलेरिया के एक्यूट सिस्टम से ही है तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन का यूज़ किया जाता है। यदि पेशेंट में क्रोनिक लेवल का मलेरिया है तो उस कंडीशन में हम आर्टिसुनाइट इंजेक्शन का यूज़ करते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करता है। यदि पेशेंट को मलेरिया के शुरुआती सिस्टम से ही होते हैं तो उस कंडीशन में हम emal इंजेक्शन का यूज़ करते हैं। लेकिन यदि पेशेंट को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, उसका लेवल जो है क्रोनिक हो चुका है, तो उस कंडीशन में हम आर्टिसुनाइट इंजेक्शन का यूज़ करते हैं। सो गाइस, अब हम बात करते हैं कि emal इंजेक्शन कौन कौन से ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल होता है। जैसे कि यह मार्केट में रेपिथर एबी नाम से मिल जाता है, arteether नाम से मिल जाता है, आर्टिमाल नाम से मिल जाता है और रेपिथर नाम से भी यह मार्केट में अवेलेबल होते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं इस इंजेक्शन के डोज के बारे में कि इसका डोज किस प्रकार से पेशेंट को दिया जाता है। दोस्तों इसके डोज की बात की जाए तो यह 150 mg adult में दिया जाता है। यदि बच्चों की बात की जाए तो बच्चों को अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही इसका डोज देना चाहिए, क्योंकि बच्चों में हमेशा उनके बॉडी वेट को नापने के बाद ही इस इंजेक्शन का डोज दिया जाता है। सो गाइस, अब हम जानते हैं इसके मार्केट प्राइसेस के बारे में कि इसके मार्केट प्राइसेस क्या होते हैं। दोस्तों इसके मार्केट प्राइसेस की बात की जाए तो इस समय जो है ये आपको 130 रुपये में इसका एक एम्पुल जो 2 ml का एम्पुल होता है वो मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके कॉन्ट्रैक्शन के बारे में कि इसके कॉन्ट्रैक्शन क्या होते हैं, यानी या किन किन रोगियों को नहीं दिया जाता। जैसे कि कुछ हृदय रोगी होते हैं तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन का यूज़ नहीं करवाना चाहिए। यदि पेशेंट को किडनी रोग है तो उस कंडीशन में भी इस इंजेक्शन का यूज़ नहीं करवाया जाता। यदि पेशेंट को लीवर रोग है तो उस कंडीशन में भी emal इंजेक्शन का यूज़ नहीं करवाया जाता। सो गाइस, अब हम जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि इसके साइड इफ़ेक्ट पेशेंट में किस प्रकार से देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो जैसे कि पेशेंट को नोज़िया महसूस होना, उसके बॉडी में अचानक से स्वेलिंग जैसा आ जाना, पेशेंट को भारीपन महसूस होना या फिर नोजिया वोमिटिंग हो जाना, ये जो है इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। सो गाइस, अब हम बात करते हैं कुछ लोगों के सवाल के बारे में कि कुछ लोगों के सवाल किस प्रकार से होते हैं। दोस्तों कुछ लोगों के सवाल ये होते हैं कि सर इस इंजेक्शन का यूज़ क्या हम गर्भवती फीमेल्स को करवा सकते हैं क्या? तो बेसिकली करवाया जा सकता है। और दोस्तों कुछ लोगों के सवाल ये भी होते हैं कि क्या emal इंजेक्शन को स्तनपान कराने वाली महिलाओं को दिया जा सकता है? तो बेसिकली दिया जा सकता है। और दोस्तों कुछ लोगों के सवाल ये होते हैं कि क्या गाड़ी चलाते वक्त हम इस इंजेक्शन को यूज़ में ले सकते हैं? तो दोस्तों बताना चाहूँगा कि गाड़ी चलाते वक्त इस इंजेक्शन का यूज़ ना करें, क्योंकि यदि गाड़ी चलाने वक्त आप इसका यूज़ करते हो तो उस कंडीशन में आपको प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। सो I hope कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलता हूँ मैं ऐसे ही यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।